सतीश नाम के एक लड़के की कहानी है, जो एक साधारण परिवार से था। बारहवीं कक्षा तक वह हमेशा अव्वल रहता था, एक होनहार छात्र था। उसका परिवार उस पर गर्व करता था, जब वह पढ़ाई करता था और लिखता था। परिवार सोचता था कि जब वो बड़ा होगा तो कुछ अद्भुत करेगा। वो उनकी ज़िंदगी बदल देगा। परिवार में खुशियाँ आएँगी। केवल यही बच्चा सब कुछ बदल देगा। लेकिन जब सतीश ने बारहवीं कक्षा पास की और कॉलेज गया तो उसकी ज़िंदगी बदल गई। उसके आसपास ऐसे दोस्त आए जिन्होंने उसे बिगाड़ दिया। वह रात देर तक पार्टी करने लगा। अपने परिवार से झूठ बोलकर पैसे मांगने लगा। परिवार उसे समझता था और एक दिन उसे समझाने की कोशिश की। लेकिन सतीश ने अपने परिवार पर ही नाराज़ होकर उन्हें कहा, आप मुझे ज्ञान मत दीजिए। मुझे सब पता है। आपका ज्ञान यहाँ काम नहीं आएगा। आप शांत रहिए, मैं अपनी ज़िंदगी खुद जी लूँगा। परिवार ने कुछ नहीं कहा। एक साल बाद जब परिणाम आया तो सतीश एक विषय में फेल हो गया। यह उसके लिए एक बड़ा झटका था। जो लड़का बारहवीं तक टॉप करता आया था, वो कॉलेज में कैसे फेल हो सकता है? यह असफलता उसकी मानसिकता को झकझोर गई। उसने घर में रहना शुरू कर दिया। कमरे में बंद रहने लगा। परिवार से बात करना छोड़ दिया। दोस्तों के फोन उठाना बंद कर दिया। बाहर जाना बंद कर दिया। सतीश धीरे धीरे डिप्रेशन में जाने लगा। ऐसा लगने लगा जैसे उसकी ज़िंदगी में ठहराव आ गया है। सब कुछ खत्म हो जाएगा। जिस स्कूल में सतीश पढ़ता था, जहाँ से उसने बारहवीं पास की थी, वहाँ के प्रिंसिपल को जब ये बात पता चली तो उन्होंने सतीश को मिलने बुलाया। उन्होंने उसे डिनर के लिए आमंत्रित किया। सतीश मना नहीं कर पाया, उसे जाना पड़ा। शाम को सतीश पहुँचा। उसने देखा कि प्रिंसिपल बगीचे में बैठे थे। उनके हाथ में अंगीठी थी, ठंड का माहौल था। सतीश जाकर बैठ गया। कुछ देर दोनों ने बात नहीं की। फिर प्रिंसिपल ने अंगीठी से एक कोयले का टुकड़ा निकाला और उसे मिट्टी में फेंक दिया। कोयला थोड़ी देर के लिए हिला और फिर शांत हो गया। सतीश ने पूछा, सर, आपने क्या किया? वो कोयला अंदर जल रहा था, हमें गर्मी दे रहा था। उसे मिट्टी में फेंककर आपने उसे बर्बाद कर दिया। प्रिंसिपल ने कहा, बर्बाद? इसमें बड़ी बात क्या है? चलो, इसे फिर से ठीक करते हैं। उन्होंने उस कोयले को मिट्टी से उठाया और अंगीठी में वापस रख दिया। कुछ देर बाद कोयला फिर से जलने लगा। प्रिंसिपल ने सतीश से पूछा, बेटा, कुछ समझ में आया? सतीश ने कहा, नहीं। तब प्रिंसिपल ने कहा, बेटा, तुम्हें समझाने के लिए ही मैंने तुम्हें बुलाया था। ये कोयला तुम हो। जब तुम अंगीठी से बाहर निकले, गलत संगत में गए, मिट्टी में गिरे, तो तुम बुझ गए। लेकिन तुम फिर से जल सकते हो। शर्त यह है कि तुम्हें वापस आना होगा। तुम्हें अपनी संगत बदलनी होगी, अपनी ज़िंदगी बदलनी होगी। बस यही समझाना था। सतीश को सब कुछ समझ आ गया और उसकी ज़िंदगी बदल गई। हम में से कई लोग किसी घटना की वजह से डिप्रेशन में चले जाते हैं। शायद ज़िंदगी में किसी मोड़ पर असफल हुए हों और लगे कि सब खत्म हो गया।
लेकिन मैंने एक कहावत पढ़ी है, जो मुझे बहुत पसंद है, जिंदगी चलती रहती है, इसलिए चलते रहो। सब ठीक हो जाएगा, इस पर विश्वास रखो। होना बड़ी बात नहीं है। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि असफलता के बाद वापसी कैसे करते हैं। हमारे सामने ऐसे कई उदाहरण हैं जिन्होंने असफलता का सामना किया और फिर से उठे। इसलिए तैयार रहिए वापसी के लिए। डिप्रेशन को अलविदा कहिए।